कि विश्वविद्यालय समाज के लिए दीपस्तंभ होता है, समाज को उससे प्रकाश मिलता है। आजादी की लड़ाई के दरमियान भी विश्वविद्यालयों की स्वायत्तता नहीं छीनी, और जब छीनने की कोशिश हुई तो मद्रास कांग्रेस उन्नीस सौ छह में कांग्रेस ने प्रस्ताव पारित किया कि विश्वविद्यालय स्वायत्त होने चाहिए, विश्वविद्यालय गवर्नमेंट की विभाग के अंग नहीं होने चाहिए। और आज स्थिति यह है कि विश्वविद्यालय में वित्तीय स्वायत्तता एम एच आर डी को जा रही है, और हम क्या पढ़ाएं, हम विश्वविद्यालय के प्रोफेसर हैं, समाज से जुड़े हैं, विद्यार्थी से जुड़े हैं, समाज की आवश्यकताओं को जानते हैं, हम क्या पढ़ाएं, कैसे एग्जामिनेशन लें, किस ढंग से पढ़ाएं, मुझे नहीं देने दिया जा रहा है। अब एम एच आर डी और यू जी सी से सर्कुलेशन आ रहा है कि आप ये पढ़ाइए। तो विश्वविद्यालय की ये स्वायत्तता सुरक्षित होनी चाहिए आपके नेतृत्व में। दूसरी बात मैं कहना चाहता हूं, मैं उत्तर प्रदेश से हूं। उत्तर प्रदेश एडहाक की वेदना आपने सुन लिया, पार्ट टाइम अध्यापकों और कॉन्ट्रैक्ट पर रहने वाले अध्यापकों की वेदना भी है। और उत्तर प्रदेश में एक और रोग है, स्ववित्त पोषित कॉलेजेस, जहां के अध्यापक मनरेगा के मजदूरों से कम मजदूरी पूरे महीने में तीन हजार साढ़े तीन हजार पर पढ़ा रहे हैं। उन अध्यापकों को भी कांग्रेस को ध्यान देना पड़ेगा। तीसरी जो बिंदु मैं कहना चाहता हूं कि राहुल जी, शस्त्रेण रक्षिते राष्ट्रे शास्त्र चिंता प्रवर्तते, अध्ययन अध्यापन का माहौल वही हो सकता है जब विश्वविद्यालय और विद्यालयों में सुरक्षा का माहौल हो। आज लोग जिसे ए बी वी पी कहते हैं, और मैं कहता हूं ये अखिल भारतीय विनाश परिषद है, इसने पूरे विश्वविद्यालय के माहौल को गंदा कर रखा है। कहीं अध्यापकों के मुंह पर कालिख लगा रहे हैं, कहीं पर अध्यापकों को मार डाल रहे हैं, कहीं अध्यापकों को अपमानित कर रहे हैं। तो यह जो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ, जो आजादी की लड़ाई में रॉयल सीक्रेट संघ सर्विस थी, अंग्रेजों से माफी मांग करके जिन्होंने अंग्रेजों की सहायता के लिए, गुप्तचरी के लिए बनाई गई थी, और हिंदुओं की भावना को भड़काने के लिए जिन्होंने अपने को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बना दिया, इनके इन संगठनों ने पूरे समाज के, पूरे विश्वविद्यालय के, पूरे उच्च शिक्षा के माहौल को बर्बाद कर दिया है। राहुल जी, ये सारा का सारा अध्यापक चाणक्य का वंशज है। चाणक्य ने कहा था कि विध्वंस और सृजन अध्यापकों के हाथ में पलते हैं। नंद साम्राज्य का वो विनाश करता है तो मौर्य साम्राज्य का जन्म देता है।
Could you, could you please conclude?
तो राहुल जी, आप इन पर विश्वास कीजिए, आप इनको आश्वस्त कीजिए और ये आगे बढ़ेंगे। और ये आज का जो नंद वंश का साम्राज्य है, Nagpur वंश का, उसका ये विध्वंस करेंगे और आपके नेतृत्व में नए समाज का सृजन करेंगे, नए राष्ट्र का सृजन करेंगे।
Could you, could you please conclude, Professor Shastri?
जय भारत।
Could I, could I, could I call Doctor Rajesh Jha? Doctor Rajesh Jha.
जी, जिस तरह के आ, सवाल उठ करके आए हैं
क्या एक एक इनके बारे में इन, इनके सवाल का थोड़ा सा एक मैं कमेंट करना चाहता हूं।
Ji, ji, ji.
जो आपने अभी सेंट्रलाइजेशन की और ऑटोनॉमी की बात की, मैं आप सबको एक एक वायदा तो मैं गारंटी करके कर सकता हूं कि जो इन्होंने सेंट्रलाइजेशन किया है, जो इन्होंने आपसे ऑटोनॉमी आपकी छीनी है, उसको तो हम रिवर्स करके सेंट परसेंट देंगे। वो तो आप उसको आप मतलब उसके बारे में आप सोचिए भी मत। जैसे ही सरकार आएगी कांग्रेस पार्टी की, वो तो आप एक्सेप्ट कर लीजिए कि जो आपकी ऑटोनॉमी है, आपका इंडिपेंडेंस है, आपका फ्रीडम ऑफ थॉट है, उसको तो हम रिस्टोर करके ही छोड़ेंगे।
Sir,
Doctor Rajesh Jha.
Sir आ, जो इस तरह के सवाल आए हैं कि एडहॉक्स के एब्जॉर्प्शन का मुद्दा है, प्रमोशन का मुद्दा है, विश्वविद्यालय के अधिकारों का मुद्दा है, उससे ये साफ जाहिर होता है कि विश्वविद्यालय और कॉलेज का सिस्टम जो है एक बहुत क्राइसिस के दौर से गुजर रहा है और आपने हमारी समस्याओं को जो समझने का में रुचि दिखाई है वो वाकई में ऐतिहासिक है और प्रशंसनीय है। लेकिन सर, मैं एक मुद्दे की तरफ आपका ध्यान आकृष्ट करना चाहता हूं कि पिछली एन डी ए सरकार जब आई थी तो दो हज़ार चार में एक न्यू पेंशन स्कीम लेकर के आई और आज जो शिक्षक उसके तहत रिटायर हो रहे हैं उनको ढाई हजार या तीन हजार रुपया मिल रहा है। आप बताइए कि बुढ़ापे में किस तरह के सुरक्षा वो इस मामूली रकम से पा पाएंगे। दूसरी बात है कि एन पी एस जो है वो मार्केट इंस्ट्रूमेंट पे पूरी तरीके से बेस्ड है। अब मोदी जी की सरकार आती है और विजय माल्या जी लाखों करोड़ों का चूना लगा करके बाहर चले जाते हैं, बात वहीं नहीं रुकती है। नीरव मोदी आते हैं, मेहुल चौकसी आते हैं, तो एक खास सरकार और वो कैसा गवर्नेंस कर रही है, उद्योगपतियों को किस तरह का किस तरह के उद्योगपतियों को संरक्षण दे रही है, उसके ऊपर पूरा का पूरा उनके बुढ़ापे का जो सुरक्षा है वो उस पर डिपेंडेंट हो जाता है।
तीसरी बात, कांग्रेस की सरकार के दौरान दो हज़ार छह में यू जी सी का एक गाइडलाइन आया था जिसके तहत फैकल्टी में पचास परसेंट लोग जो अब आ रहे हैं सर, वो S C S T O B C community से आ रहे हैं, अधिकांशतः उसमें फर्स्ट जनरेशन लर्नर्स हैं। अगर आज एश्योर्ड पेंशन स्कीम की जरूरत है तो वो कल से कहीं ज्यादा है। तो हम आपसे इस सकारात्मक हस्तक्षेप की उम्मीद करते हैं और ये कैसे हो पाएगा?
मेन मेन जो बात है, इन चीजों को करने के लिए आपको जो एजुकेशन का बजट है उसको बढ़ाना पड़ेगा, जो छह परसेंट की बात की थी वो करना पड़ेगा, उसके बिना ये नहीं होने वाला है। तो उस डायरेक्शन में हमें चलना चाहिए, टारगेट बनाना चाहिए, इस साल तक हम छह परसेंट कर देंगे, इस साल इतना होगा, इस साल इतना होगा, इस साल इतना होगा, वो ट्रेजेक्टरी दिखा देनी चाहिए। पहली बात। जहां आपने विजय माल्या जी की बात की, सही बात है, मगर एक बात आपने मिस कर दी कि विजय माल्या जी नौ हज़ार करोड़ रुपए ले गए और जाने से पहले उन्होंने अरुण जेटली को गुड बाय किया। मतलब मतलब अगर कोई पुलिस कांस्टेबल जेल से चोर को भागने देता है तो उसको आप मार के जेल में डाल देते हो, मगर फाइनेंस मिनिस्टर स्वयं कहता है कि चोर मेरे पास आया, मैं हिंदुस्तान का फाइनेंस मिनिस्टर, मेरे पास सी बी आई, मेरे पास ई डी, चोर ने मुझे स्वयं बोला कि मैं भाग रहा हूं, लंदन जा रहा हूं, मैं उनके साथ मैंने मीटिंग की, पार्लियामेंट हाउस में मिला और मैंने उसको जाने दिया, और ये खुल के कह रहा है। और हमारे जो प्रेस के मित्र हैं, पता नहीं क्या झिझक है, घबराहट है, बट वो डर डर के डर डर के इसके बारे में बोलते हैं। और RAFALE की तो बात मैंने करी नहीं, अभी शुरू ही नहीं की। तो ये जो पूरा RSS का आक्रमण है, इसके पीछे फाइनेंशियल इंसेंटिव बहुत बड़ा है। ये सिर्फ इंस्टीट्यूशंस को कैप्चर नहीं करना चाहते हैं, ये इंस्टीट्यूशंस को कैप्चर करके पैसा बनाना चाहते हैं। एंड वो आप अगर आप मध्य प्रदेश में देखें, क्लियर कट केस जो हमारे यहां मध्य प्रदेश से भाई बहन आए हैं, क्लियर कट आप व्यापम को स्टडी कीजिए, आपको पता लग जाएगा कि एजुकेशन सिस्टम को कैप्चर करके कैसे पैसा बनाया गया।